प्रसाद मीणा, प्राध्यापक, राजकीय राजनीति विज्ञान, राजकीय वरिष्ठ उपाध्याय संस्कृत विद्यालय, दौसा। देखिए, स्वतंत्र भारत में राजनीति पाठ्य पुस्तक का हम अध्ययन कर रहे हैं और इसमें जो इस पुस्तक का अध्याय आठ है, उसमें क्षेत्रीय आकांक्षाएँ, इसके अंतर्गत हमें अब से पहले आपके पास दो वीडियो जारी कर चुके हैं। आज इस क्षेत्रीय आकांक्षाएँ वाले पाठ का तीसरा और अंतिम वीडियो जारी कर रहे हैं। आज हमें इस पाठ का शुरुआत करने जा रहे हैं बाहरी लोगों के खिलाफ आंदोलन, अर्थात इसके अंतर्गत पूर्वोत्तर में बड़े पैमाने पर एक खास समस्या पैदा हो गई थी और स्थानीय जनता इन्हें बाहरी लोगों के खिलाफ उनके मन में गुस्सा था। भारत के दूसरे राज्यों अथवा अन्य किसी देश से जो लोग अक्सर यहाँ आकर के बस गए थे और वो यहाँ जनता रोज़गार के अवसर और राजनीतिक सत्ता के एतबार में एक प्रतिद्वंदी के रूप में देखती थी। ऐसी स्थिति में स्थानीय लोग बाहर से आए लोगों के बारे में मानते थे कि ये लोग यहाँ के ज़मीन हथिया रहे हैं तथा पूर्वोत्तर के कई राज्यों में से मसले के लिए, राजनीतिक रंग के लिए हिस्सा लिया और कभी-कभी इन बातों के कारण हिंसक घटनाएँ भी होती रही। तो ये कुछ ऐसे कारण रहे जिससे असम आंदोलन बाहरी लोगों के खिलाफ रहा तथा यहाँ अनेक ऐसे जो उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ पिचासी तक चला असम बाहरी लोगों के खिलाफ चले आंदोलन का सबसे अच्छा उदाहरण है। असमी लोगों को संदेह था कि बांग्लादेश से आकर बहुत सी मुस्लिम आबादी असम में बसी हुई है और ये लोग अपने देश नहीं जाना चाहते हैं। स्थानीय असमों वालों के लिए ये लोग यहीं अपना निवास स्थान करना चाहते हैं। ऐसी स्थिति में ये मेन बात थी और उसी के कारण ये यहाँ रहते हुए अपने आप में एक प्रकार से काफ़ी कुछ स्थितियों में आ गए थे, क्योंकि यहाँ जो जनता थी, उस जनता ने कुछ आर्थिक मामले भी थे और स्थानीय अल्पसंख्यक हो जाएँगे, ये लोग यहाँ करके बस जाएँगे। तो ऐसी स्थिति में असम में जो तेल तेल तथा चाय और प्राकृतिक जो संसाधन है, इन प्राकृतिक संसाधनों की मौजूदगी में होते हुए भी व्यापक गरीबी थी और यहाँ की जनता असम में जो उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ पिचासी तक चला असम आंदोलन, बाहरी लोगों के खिलाफ चले आंदोलन में सबसे अच्छा उदाहरण है। और इसमें असमी लोगों को संदेह था कि बांग्लादेश से आकर बहुत सी मुस्लिम आबादी असम में बस गई है और लोगों के मन में ये भावना करने लगी कि ये लोग यहाँ पर ही इस प्रकार से बसते गए तो असमी जनता एक प्रकार से आर्थिक मामले में पीछे रह जाएगी तथा ये अल्पसंख्यक रह जाएगी। असमी में तेल, चाय और कोयले जैसे खनिज होते हुए भी यहाँ व्यापक गरीबी थी। यहाँ की जनता की ने यह माना कि प्राकृतिक संसाधन बाहर भेजे जा रहे हैं। ऐसी स्थिति में सन उन्नीस सौ उन्यासी में ऑल असम स्टूडेंट यूनियन, जो आँसू के नाम से जाना जाता है, इसने विदेशियों के विरोध में एक आंदोलन चलाया। आँसू एक छात्र संगठन आंदोलन था और इसमें अप्रवासी जो बंगाली और अन्य लोगों के ने जो मतदाता सूचियों में अपने नाम जुड़वा लिए थे और उनकी संख्या लाखों की तादाद में थी। आंदोलन की मांग थी कि जो उन्नीस सौ इक्यावन के बाद जितने भी लोग असम में आकर बसे उन्हें असम से बाहर भेजा जाए और आंदोलन ने नए तरीके को आजमाया। असमी जनता के हर तबके का समर्थन हासिल किया और इस आंदोलन को पूरे असम में समर्थन मिला, जिसके परिणाम स्वरूप बहुत से लोगों को जान गंवानी पड़ी, जन धन का नुकसान हुआ। आंदोलन के दौरान रेलगाड़ियों की आवाजाही तथा बिहार स्थित तेल शोधक जो फरोती थी, उसके तेल शोधक कारखानों को तेल आपूर्ति रोकने की भी कोशिश की गई। छः साल की सतत अस्थिरता के बाद राजीव गांधी के नेतृत्व वाली सरकार ने आँसू के नेताओं से बातचीत शुरू की और इसके परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ पिचासी में एक समझौता हुआ, जो लोग बांग्लादेश युद्ध के दौरान अथवा उसके बाद यहाँ सालों में असम में आकर के बसे हैं, बाद के सालों में असम में आए, उनकी पहचान की जाएगी और उन लोगों को वापस भेजा जाएगा। आंदोलन की कामयाबी के बाद आँसू और असम गण परिषद के साथ मिलकर अपने क्षेत्रीय एक राजनीतिक पार्टी के रूप में संगठित भी किया और इस पार्टी का नाम रखा गया असम गण परिषद। असम गण परिषद उन्नीस सौ पिचासी में इस वादे के साथ सत्ता में आई कि विदेशी लोगों को की समस्या को सुलझाया जाएगा और एक स्वर्णमय असम का निर्माण किया जाएगा। असम समझौते में शांति कायम हुई और प्रदेश की राजनीति का चेहरा ही बदला, लेकिन अप्रवास की जो समस्या का समाधान था वो समाधान नहीं हो पाया। बाहरी का मसला अब भी असम पूर्वोत्तर व अन्य राज्यों की राजनीति में एक जीवंत मसला बना हुआ था। यह समस्या त्रिपुरा में ज़्यादा गंभीर है क्योंकि वहाँ के मूल निवासी खुद अपने ही प्रदेश में अल्पसंख्यक बन गए। मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के लोगों को भी इसी भय के कारण चकमा शरणार्थियों को लेकर गुस्सा था। तो ये कुछ ऐसी घटनाएँ घटी जिनके परिणाम स्वरूप वहाँ विद्रोह हुए और इन विद्रोह में कभी कहीं से अलग राज्य बनाने की मांग उठी तो कहीं का मसला उठा कि आर्थिक विकास का मसला कहीं कहीं अलगाववाद के स्वरूपन पे और उन्नीस सौ अस्सी के बाद में भारत की जो राजनीति थी, इसमें तनाव के घेरे में रहे और समाज के विभिन्न तबकों में की मांग थी कि मांगों को पटरी पर बैठ पाने की लोकतांत्रिक राजनीतिक क्षमता की परीक्षा हुई। तो यहाँ पर जो कदम उठाए, उनमें पहला और बुनियादी सबक तो ये था कि क्षेत्रीय आकांक्षाएँ लोकतांत्रिक राजनीति का एक अभिन्न अंग है और क्षेत्रीय मुद्दे की अभिव्यक्ति कोई असामान्य अथवा लोकतांत्रिक राजनीति के व्याकरण से बाहर की घटना नहीं है। भारत एक बड़ा लोकतंत्र है, यहाँ विभिन्नताएँ भी बड़े पैमाने पर हैं। अतः भारत को क्षेत्रीय आकांक्षाओं से निपटने की तैयारी लगातार रखनी होगी। दूसरा सबक हमको यह मिला कि क्षेत्रीय आकांक्षाओं को दबाने की जगह उनके साथ लोकतांत्रिक बातचीत का तरीका अपनाना सबसे अच्छा है। और ज़रा अस्सी के दशक की तरफ हम यदि नज़र दौड़ाएँ तो पंजाब में उग्रवादियों का जो जोर था, पूर्वोत्तर में समस्या बनी हुई थी, असम के छात्र आंदोलन कर रहे थे, कश्मीर घाटी में भी माहौल अशांत था। तो यहाँ ये विभिन्न मामलों को सरकार ने कानून की गड़बड़ी का साधारण मामला मानकर पूरी गंभीरता दिखाई और बातचीत के जरिए सरकार ने क्षेत्रीय आंदोलनों के साथ समझौता किया। इससे वहाँ सौहार्द का माहौल बना और कई क्षेत्रों में तनाव भी कम हुआ।
और तीसरा सबक हमें ये भी मिला कि सत्ता की जो साझेदारी के महत्व को समझना सिर्फ लोकतांत्रिक ढांचा को लेकर के ही खड़ा कर लेना ही काफ़ी नहीं है। इसके साथ यह भी ज़रूरी है कि यहाँ ठीक उसी तरह से नाकामी रही होती है तो किसी प्रदेश अथवा क्षेत्र को उसके मामले में स्वायत्तता दी गई है। क्षेत्रों को मिलाकर यहाँ पूरा देश बनता है और इसी कारण देश की नियत के निर्धारण के क्षेत्र में क्षेत्रों के बातों का वजन दिया जाना चाहिए और राष्ट्रीय स्तर के निर्णयों में क्षेत्र को वजन नहीं दिया गया तो उनमें अन्याय और अलगाववाद का बोझ पनपेगा। चौथा सबक हमने इन आंदोलनों से यह भी सीखा कि आर्थिक विकास के एतबार से विभिन्न इलाकों के बीच में जो असमानताएं हुई हैं, इसे पिछड़े क्षेत्र को लगेगा कि उनके साथ भेदभाव हो रहा है। विकास प्रक्रिया के एक तथ्य क्षेत्रीय संतुलन भी है। ऐसे क्षेत्र में स्वाभाविक कि पिछड़े हुए प्रदेशों अथवा कुछ प्रदेशों के पिछड़े इलाकों को लगे कि उनके पिछड़ेपन को प्राथमिकता के आधार पर दूर किया जाना चाहिए। तो ये भारत सरकार ने जो नीतियाँ अपनाई और परिणाम स्वरूप क्षेत्रीय संतुलन पैदा हुआ है, अगर कुछ राज्य गरीब रहे तो और बाकी तेज़ी से प्रगति करे तो क्षेत्रीय संतुलन पैदा होता है। ऐसी स्थिति में राज्य गरीब रहे और उन्हें वहाँ अप्रवास की बढ़ोतरी होगी। तो सबसे आखिरी बात भी यह मसले में सामने आई कि संविधान निर्माताओं की दूरदृष्टि का पता चलता है कि वे विभिन्नताओं को लेकर अत्यंत सजग थे और हमारे संविधान के प्रावधान भी इसी बात के लिए साक्ष्य है। भारत में संघीय प्रणाली अपनाई गई जो बहुत लचीली है। अगर अधिकतर राज्यों के अधिकार समान है तो जम्मू कश्मीर और पूर्वोत्तर के कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान भी किए गए। संविधान की छठी अनुसूची में विभिन्न जनजातियों को अपने आचार विचार, पारंपरिक नियमों को संरक्षित रखने के लिए पूर्णतः स्वायत्तता दी गई है। तो राजनीतिक समस्याओं को सुलझाने में ये प्रावधान हमें बड़े निर्णायक साबित हुए हैं। भारत का संवैधानिक ढांचा ज़्यादा लचीला और सम सर्वसमावेशी है। जिस तरह की चुनौती आती है, भारत में पेश आई है, वैसे ही कुछ दूसरे देशों में भी आई, लेकिन भारत का संवैधानिक ढांचा अन्य देशों के मुकाबले भारत को विशिष्ट बनाता है। क्षेत्रीय आकांक्षाओं को यहाँ अलगाव के राह पर जाने का मौका नहीं मिलता है और भारत की राजनीति स्वीकार किया है कि क्षेत्रीय लोकतंत्र लोकतांत्रिक राजनीति का एक अभिन्न अंग है। इस प्रकार से यहाँ इन क्षेत्रीय स्थितियों का पूरा आधार और पूरा सम्मान रखा है, जिसी के कारण भारत में जो उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेज़ों के से साम्राज्य का खात्मा हुआ था और विभिन्न प्रकार की जो समस्याएँ थी, उन समस्याओं को धीरे धीरे समाप्त करके भारत ने अपना पूर्णतः विकास किया है।